Asia Cup 2023 के लिए आपको बता दें कि फाइनली Afghanistan की टीम अपनी स्क्वाड का ऐलान कर चुकी है। इस Asia Cup में कुल छह टीमें भाग ले रही है, जिसमें से चार टीमें पहले ही अपनी Asia Cup की स्क्वाड ऐलान कर चुकी थी, पाकिस्तान, इंडिया, नेपाल और बांग्लादेश। दो टीमें बाकी थी, Afghanistan और श्रीलंका, और इन दोनों में से अब Afghanistan ने भी Asia Cup से तीन दिन पहले अपनी स्क्वाड का ऐलान अब फाइनली कर दिया है। Hashmatullah Shahidi की कप्तानी में Afghanistan की टीम ये Asia Cup खेलने के लिए उतरने वाली है, तो सत्रह सदस्यों की स्क्वाड का ऐलान किया है। अब एक बार फटाफट से Afghanistan की स्क्वाड पर नजर डालते हैं। Afghanistan के स्क्वाड में शामिल है Hashmatullah Shahidi कप्तान, Rahmanullah Gurbaz wicket keeper, Ibrahim Zadran, Riaz Hasan, Rahmat Shah, Najibullah Zadran, mohammad nabi, Ikram Alikhil, rashid khan, Gulbadin Naib, Karim Janat, Abdul Rahman, Sharafuddin Ashraf, Mujeeb Ur Rahman, Noor Ahmad, Salman Safi, Fazal Haq Farooqi. ये थी Afghanistan की सत्रह सदस्यों की स्क्वाड जो Asia Cup 2023 खेलने वाली है। अगर बात करें तो ये पूरी की पूरी ऑलमोस्ट वही स्क्वाड है जो अभी पाकिस्तान के खिलाफ तीन मैचों की ओडीआई सीरीज खेल कर आ रही है। सिर्फ दो नए नाम शामिल किए गए हैं स्क्वाड में, वो है करीम जन्नत और शराफुद्दीन अशरफ। अगर इन दोनों की बात करें तो दोनों के दोनों बॉलिंग ऑलराउंडर है। करीम जन्नत की बात करें तो उन्होंने अभी तक सिर्फ एक ही ओडीआई का मैच खेला है, जिसमें विकेट्स एक भी मैच चटका नहीं पाए हैं और सिर्फ नौ रन बनाए हैं। वहीं अगर अशरफ की बात करें तो उन्होंने उन्नीस ओडीआई मैचेस खेल रखे हैं, जिसमें चौदह विकेट चटकाए हैं, तो सिर्फ छियासठ रन बनाए हैं। यहाँ पे अगर बात करें तो इन दोनों का नाम अब Asia Cup की मेन स्क्वाड में शामिल किया है, लेकिन अभी पाकिस्तान के खिलाफ ये मैचेस नहीं खेल रहे थे। तो देखने वाली बात है कि ये दोनों को ही अगर Asia Cup में मौका मिलता है तो किस तरह का प्रदर्शन वह दिखाते हैं। Asia Cup की अगर बात करें तो इसमें Afghanistan की जो स्क्वाड है वह काफ़ी ही स्ट्रॉन्ग नजर आ रही है। यंगस्टर्स और एक्सपीरियंस के मिक्सचर में ये स्क्वाड तैयार करी है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। इस समय से चिंता का विषय इनके कप्तान है Hashmatullah Shahidi, जो फॉर्म में नहीं चल रहे। पाकिस्तान के खिलाफ जो तीन मैचों की ओडीआई सीरीज हुई थी, तीनों में वे फ्लॉप रहे थे। पहले मैच में डक पे आउट हो गए, दूसरे में पंद्रह रन not out और तीसरे में सिर्फ तेरह रन बनाकर आउट हो गए थे। मेन है कि बस इनके जो कप्तान है शाहिदी, वो Asia Cup में अच्छा प्रदर्शन दिखाए। बाकी देखा जाए तो Afghanistan की स्क्वाड काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। अब छः में से पांच टीमें Asia Cup के अपने स्क्वाड का ऐलान कर चुकी है और सिर्फ श्रीलंका बाकी है अपने स्क्वाड का ऐलान करने के लिए। बाकी लेकिन आप लोगों को Afghanistan की ये स्क्वाड इस Asia Cup के लिए कैसी लगी, मुझे फटफट से कमेंट जरूर बताइए। आप देखिए Toofan Sports, इस वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।